बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम viewers, welcome to my YouTube channel. Ji friends, तो आज मैं आप लोगों को अपना dressing Table Tour करवाने जा रही हूँ। तो सबसे पहले तो मैंने सोचा कि इसकी ज़रा क्लीनिंग कर लूँ, क्योंकि इतनी ज़्यादा प्रोडक्ट्स पड़ी रहने की वजह से डिटेल में जो है डस्टिंग वगैरह नहीं हो पाती डेली बेस पे, तो कभी कभार तो कर लेती हूँ, तो इसलिए आज भी कर रही हूँ। तो इसके बाद मैं आप लोगों को अपनी सारी ड्रेसिंग पे जो मैं डेली बेस पे यूज़ करने वाली चीज़ें रखती हूँ वो मैं आपको दिखाती हूँ। <clears throat> ये जो है टिश्यू रोल, ये तो मस्ट होता है dressing Table पे। और टिश्यू बॉक्स के जो हैं टिश्यूज़ बहुत थिन होते हैं, तो मुझे ये इसका टेक्सचर बहुत अच्छा लगता है। ये थिक टेक्सचर है, यूज़ में बहुत अच्छा रहता है ये वाला टिश्यू। और ये ऑयल है, वाटिका हेयर ऑयल है, ये मैं हमेशा यूज़ करती हूँ, बार बार रिपीट करती हूँ। और ये इस बार मैंने हिमानी का लिया था आलमंड ऑयल, तो ये भी यूज़ में बहुत अच्छा रहा है। बॉडी स्प्रे है रोमांस का, जो ये भी मैं हमेशा इससे यूज़ करती आ रही हूँ। और उसके अलावा ये बॉडी स्प्रे मैंने टर्की से लिया था, फेव फेवरीज प्रीमियर है, ये भी बहुत अच्छा है। और इसके अलावा ये यूके का सन ब्लॉक है, रिवाज रिवाज यूके का सन ब्लॉक, और ये भी मैं काफ़ी अरसे से यूज़ कर रही हूँ, बहुत अच्छा है। ये डेली बेस पे जब हम यू लगाते हैं तो हमारी स्किन को बड़ा फ़ाइन करता है, तो इसके बाद फिर हमें कोई बेस वगैरह लगाने की ज़रूरत नहीं पड़ती है। और ये हीट प्रोटेक्शन के लिए है, बालों को कोई हम कर्ल करें या आयरन करें तो उससे पहले ये स्प्रे बालों पे कर लेना चाहिए। गॉड टू बी का है ये। तो उसके अलावा ये वैसलीन बॉडी लोशन है, ये मैंने टर्की से लिया था। उसके अलावा मैं डव लोशन बहुत ज़्यादा यूज़ करती हूँ। और ये ऑयल है जॉनसन एंड जॉनसन का बेबी ऑयल है, मेकअप रिमूविंग रिमूविंग के लिए बहुत अच्छा है। स्पेशली जो मैट लिपस्टिक जो है ना वो जल्दी रिमूव नहीं होती, वो इससे बहुत अच्छी तरीके से रिमूव भी हो जाती है और हमारे लिप्स जो हैं वो सॉफ्ट भी हो जाती हैं। ये जॉनसन एंड जॉनसन का क्लींजिंग मिल्क है, ये भी यूज़ में बहुत अच्छा रहता है। मोस्टली ये चीज़ें जो हैं ये मैं बार बार रिपीट करती हूँ। और ये रिवाज यूके का मेकअप फिक्सर है, मैंने फ़र्स्ट टाइम लिया है लेकिन मुझे ये अच्छा लगा है यूज़ में और काफ़ी देर तक स्टे रहता है इससे मेकअप में। एलोवेरा जेल है डॉक्टर स्किन प्लस की। वैसे तो फ्रेश प्लांट्स जो है मैंने लगाए हुए हैं एलोवेरा के, तो ज़्यादातर तो वही यूज़ करती हूँ, लेकिन कभी इमरजेंसी में यूज़ करनी पड़े तो फिर मैं ये जेल यूज़ कर लेती हूँ। जी ये परफ्यूम है, ये मैंने सऊदी अरब से लिया था और ये मुझे बहुत पसंद आया, तो मैंने कहा आप लोगों से भी शेयर करूँ। इसका नाम है बायतल ऊद के नाम से है और ये बहुत अच्छी फ्रेगरेंस है और लॉन्ग लास्टिंग परफ्यूम है, मुझे तो बहुत पसंद आया। अगर आप लोगों का जाने का इत्तेफाक हो तो आप लोग ये वहाँ से ज़रूर लें।
उसके अलावा ये बॉडी लोशन है, लेवेंडर सिग्नेचर फ्लोरल यूके का है और ये बड़ा अच्छा एब्जॉर्बेबल है, यानी वो बहुत स्किन को ग्रीज़ी ग्रीज़ी सा नहीं करता, यूज़ में बड़ा अच्छा है। और जे डॉट के परफ्यूम्स मैं ज़्यादातर यूज़ करती हूँ। ये भी मैंने लिया है वहाँ से ब्रीज़े, बहुत अच्छा लगा है मुझे इसकी भी फ्रेगरेंस। और उसके अलावा ये पिक्सी के नाम से है, ये मुझे किसी ने गिफ्ट किया था, तो ये भी इसकी फ्रेगरेंस भी मुझे बड़ी पसंद आई है, तो मैं सोच रही थी कि ये भी मैं ख़ुद से अब दोबारा लूँगी, रिपीट करूँगी। पैशन है ये सतरंगी का, ये भी मुझे बहुत पसंद आया था, लेकिन जब मैं दोबारा लेने गई, क्योंकि ये बिल्कुल एंड पे है तो आउट ऑफ स्टॉक हो चुका है ना, और दोबारा बल्कि आया ही नहीं है ये उसके बाद। और ये उरूसा है जे डॉट का परफ्यूम, मेरा मोस्ट फेवरेट परफ्यूम है जो कि मैं बार बार रिपीट कर रही हूँ, काफ़ी अरसे से मैं ये यूज़ कर रही हूँ। अभी पहले वाला मेरा ख़त्म नहीं होता तो मैं नया ले ला के रख लेती हूँ। तो ये आप ज़रूर ट्राई करें, आपको बहुत पसंद आएगा। बल्कि अक्सर लोगों ने मुझसे पूछा है जब मैंने उरूसा ये अप्लाई किया होता है। और ये है ऑर्गन ऑयल है बालों के लिए, जैसे हम शैम्पू के बाद टॉवल ड्राई करने के बाद अप्लाई करते हैं तो हेयर सीरम वगैरह या ये उस तौर उस चीज़ के लिए हेयर ऑयल यूज़ होता है। ये बहुत अच्छा है, मैंने पहले भी यूज़ किया है, वो यूके से आया था और ये मैंने टर्की से लिया है, तो ये मुझे बहुत पसंद है और यहाँ से भी ये मिल जाएगा। मेडोरा का नेल पॉलिश रिमूवर है जो कि हमेशा से मैं यूज़ करती आ रही हूँ, इसके अलावा मुझे कभी कोई पसंद नहीं आया है नेल पॉलिश रिमूवर। और ये बॉडी शॉप का ये है पोर्स को मिनिमाइज़ करने के लिए यूज़ होता है और एज अ प्राइमर भी यूज़ होता है। उसके अलावा फा का डिओड्रेंट है, लेकिन ज़्यादा निविया के जो है ना वो ज़्यादा अच्छे होते हैं। इसके अलावा ये मैंने यहाँ पे ड्रेसिंग पे एक बॉक्स तैयार करके ख़ुद से रखा हुआ है, इसके अंदर कॉम्स हैं, हेयर ब्रश है और सीज़र्स हैं, इस तरह की चीज़ें। ये विटामिन ई कैप्सूल हैं जो कि मैं ऑयलिंग जब भी कोई भी ऑयल हम लगाएं तो उसमें एक कैप्सूल निकाल के अप्लाई करें, बहुत अच्छा रहता है। ये आई रोलर है और ये नेल शाइनर है। ये छोटी छोटी चीज़ें मैंने इसके बास्केट के अंदर डाल के रखी हुई हैं। और इसमें मैंने स्मॉल सीज़र, नेल कटर और ये फाइलर, नेल फाइलर, नेल्स के मुतालिक जो सारी चीज़ें हैं वो सब मैंने इसमें रखी हुई हैं। और ये वाइट कलर का थ्रेड है जो अक्सर यूज़ में आता है।
ज़्यादातर जो यूज़ में चीज़ें आती हैं वो सब मैंने ड्रेसिंग पे इसलिए रखी हुई हैं कि जब भी यूज़ करनी है बस सामने चीज़ें मिल जाएँ, उनको तलाश ना करना पड़े, टाइम वेस्ट ना ढूंढना ना पड़े। ये एवेलाइन की फेस एंड बॉडी क्रीम है, मैं ज़्यादातर फेस के लिए अप्लाई करती हूँ। ये मुझे बहुत पसंद है विंटर के लिए क्योंकि मेरी ड्राई स्किन है तो ये मुझे बहुत सूट करती है। इसमें एक वाइट भी है, वो फेयरनेस के लिए है, तो वाइटनिंग के लिए वो भी बहुत अच्छी है। और ये बॉडी शॉप का बॉडी बटर है और ये बहुत अच्छा है, ये भी बॉडी के लिए भी, हैंड्स फीट के लिए और क्रैक हील्स के लिए भी अच्छा है ये। इसकी फ्रेगरेंस बहुत अच्छी है। ये डे टाइम यूज़ के लिए है, विटामिन सी बॉडी शॉप से लिया हुआ है मैंने। और ये ऑरेंज ऑरेंज ऑरेंजेस के पील से बना हुआ होता है। ये बहुत अच्छा है फेस के लिए, टायर्ड एंड डल स्किन के लिए अच्छा है, स्किन को बड़ा फ्रेश एंड स्मूथ और सॉफ्ट कर देता है। वेजलिन है, ज़्यादातर ये मैं बालों के लिए अप्लाई करती हूँ, बालों पे एंड्स पे लगाती हूँ क्योंकि हमारे एंड्स जो है ना वो बहुत ज़्यादा स्ट्रेटनिंग के की वजह से काफ़ी वो डैमेज हुए होते हैं, तो ऑयलिंग के बाद मैं ये एंड्स पे लगा लेती हूँ। और कॉटन बड है जो कि ड्रेसिंग पे होनी चाहिए। उसके अलावा ये सेफ्टी पिन्स पिन्स वगैरह इसमें बॉक्स में डाल के मैंने रखी हुई हैं। जी, ये ऑफ मॉस्किटो लोशन है। घर में तो खैर ज़रूरत नहीं इतनी होती, लेकिन मैं अक्सर सफ़र में साथ लेके जाती हूँ क्योंकि कई जगहों पे ये प्रॉब्लम होती है, तो इस वजह से। और ये बॉडी शॉप का टी ट्री ऑयल है। ये हमारे फेस पे कोई भी पिंपल या कुछ भी अगर आ, आ, कोई ऐसी चीज़, कोई दाने वगैरह नमूदार होते हैं तो उन पे अप्लाई करें तो वो ठीक हो जाते हैं। और ये बी वैक्स है, बी वैक्स मुझे बहुत पसंद आई है। मैं लिप्स के लिए ये ज़्यादातर यूज़ करती हूँ और इसको जो बहुत ज़्यादा ड्राई स्किन वाले लोग फेस पे भी अप्लाई करें तो वो स्किन बहुत अच्छी स्मूथ हो जाती है। और हम क्रैक हील्स पे भी यूज़ कर सकते हैं। उसके अलावा ये टाइगर बाम है, ये भी मुझे बहुत पसंद आया। ये थाईलैंड से आया था। तो इसके एक ही यूज़ से जो है ना हमारी बॉडी में, यानी जैसे बैक पेन है, नी पेन है, कहीं भी पेन है तो हम एक दफ़ा ये अप्लाई करें तो इससे बहुत जल्दी आराम आता है, फ़र्क पड़ता है। ये ऑनलाइन भी मिल जाता है।
स्मॉल मिरर जो है ये भी बहुत ज़रूरी है क्योंकि मुझे ज़्यादातर मेकअप जो है ना वो स्मॉल मिरर में करने की आदत है। तो जी ये मेरा ड्रेसिंग जो है आपने देखा सेट हो चुका है। तो आप लोगों से मैंने ये सारी प्रोडक्ट्स शेयर की हैं जो मैं डेली बेस पे भी अप्लाई करती हूँ, क्योंकि अक्सर मेरी फैमिली में या मेरी फ्रेंड्स वगैरह पूछती थी कि तुम्हारी अच्छी स्किन का क्या राज़ है। तो आज मैंने आप सब लोगों से ये राज़ शेयर कर किया है। और फिर मैं नेक्स्ट किसी वीडियो में भी आपको अपनी बाकी भी cosmetics वगैरह दिखाऊंगी और मज़ीद आपसे और भी टिप्स शेयर करूँगी। उम्मीद है कि आप लोगों को मेरी वीडियो अच्छी लगी होगी। प्लीज़ इसको लाइक करें, शेयर करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। अपना बहुत सा ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।